Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ R.D. टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे टेली प्राइम में स्टॉक आइटम्स की रेपोर्ट क्या है और उसे कैसे देखते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने बताया था कि जिन ट्रांजेक्शन्स को हम वाउचर्स के माध्यम से रेकॉर्ट करते हैं टेली में उनकी आटोमेटिक पोस्टिंग होने के बाद वे ट्रांजेक्शन्स समबंधित लेजर में कैसे दिखते हैं जिस तरह से हमारे ट्रांजेक्शन्स का प्रभाव लेजर पर पड़ता है उसी तरह जब हम सेल्स, पर्चेस, सेल्स रिटर्न या पर्चेस रिटर्न के ट्रांजेक्शन स्टॉक आइटम्स यानि इनवेंटरी के साथ वाउचर्स में रिकॉर्ड करते हैं तो उनका प्रभाव लेजर के साथ साथ स्टॉक आइटम्स यानि इनवेंटरी पर भी पड़ता है और इस प्रभाव को हम इनवेंटरी बुक्स के अंतरगत स्टॉक आइटम्स समरी में देख सकते हैं हम inventory से संबंधे दो वीडियो बना रहे हैं जिसमें से ये पहली वीडियो है यदि आप stock items के साथ transactions record करते हैं तो ये दोनों वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है इन्हें ज़रूर देखें stock items के report के द्वारा हमने अपनी company में जितनी भी stock items बनाए हैं उन में से किसी भी stock item की पूरी जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं जैसे कि stock items का opening balance क्या था किस से कितना माल खरीदा किस भाव में खरीदा किस को कितना माल बेचा किस भाव में बेचा अभी हमारे पास कितना माल शेष है इत्यादी तो आये शिरू करते हैं आज का अध्याए अभी हम गेटवे आफ टैली पर हैं यहां से हमें रिपोर्ट्स के अंतरगत डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स पर जाना होगा उसके लिए डी प्रेस करेंगे अब इन्वेंटरी बुक्स के लिए आई प्रेस करेंगे सभी के नाम दिखाई पड़ रहे हैं आप जिस स्टॉक आइटम की डिटिल्स चाहते हैं उसके नाम का पहला अक्षर टाइप करें जैसे हमने ओनीडा टीवी 20 इंचेस के लिए ओ टाइप किया ऐसा करते ही इस अक्षर से शुरू होने वाले जितने भी नाम होंगे वो सभी हाइलाइट हो जाएंगे अब अब या डाउन एरो की से उस पर जाकर एंटरप्रेस करें एंटरप्रेस करते ही स्टॉक आइटम मंतली समरी की स्क्रीन आ गई है इसमें सबसे उपर के और आप स्टॉक आइटम का नाम और रिपोर्ट का पीरियट देख सकते हैं यदि पीरि balance डाला होगा या पिछले साल का कोई opening balance होगा तो यहां पर उसकी quantity और value दिखाई पड़ेगी और इसके बाद महिनों के हिसाब से पूरे financial year की report दिखाई पड़ रही है आप जिस महा की report देखना चाहते हैं उस पर जाकर enter press करें देखे हमने जिस महा को चुना उस महा की पूरे report आ रही है यदे आप किसी अन्य period की day wise report देखना चाहते हैं तो F2 प्रेस करके वो period टाइप करना होगा जैसे यहां हम F2 प्रेस करके एक मई से 31 अक्टोबर टाइप कर रहे हैं यह देखे हमारे द्वारा सिलेक किये गए period की report आ गई है हमेशा यह खास बात ध्यान रखें जब भी आपको यह report open करें सबसे पहले उसकी तारीख या period अवश्य चेक करें यहां भी particulars में सबसे उपर opening balance है उसके बाद party का नाम य cash या bank यानि जिस भी माध्यम से transactions हुए है उसका नाम दिखाई पड़ रहा है उसके बाद voucher का type है और फिर voucher number है इसके बाद हमने जो भी माल खरीदा वो inward वाले column में है जो भी माल बेचा है वो outward वाले column में है और हमारे पास जो माल बचा है यानि कि जो closing stock है वो closing balance वाले column मे दिखाई दे रहा है और ये सब details quantity और value के साथ है यहाँ पर किसी भी stock item के closing balance से आशे होता है opening balance plus purchase minus cell is equal to closing balance जैसे हाँ quantity में opening balance 10 है plus total purchase है 7 दोनों का जोड हुआ 17 इसमें से total cell 6 को घटा देंगे तो closing balance आगया 11 यदे आप इन सभी की item wise details देखना चाहते हैं तो alter और F5 प्रेस करें और यदे किसी voucher को open करके देखना चाहते हैं तो उस पर जाकर enter press करें देखे हमने इस voucher से जो माल बेचा था उसकी details दिखाई पड़ रही है यदे आप इसमें कुछ alteration करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं इसके बारे में हमने day book के part 3 में विस्तार से समझाया है अब यदे आप किसी दूसरे stock item की details देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके उस stock item को select करें ये देखे सिलेक किये गए item की पूरी detail दिखाई दे रही है यहाँ आप देख सकते हैं हमने जो purchase return key थी जिसके लिए हमने debit note voucher बनाया था वो in words में minus के निशान के साथ दिखाई पड़ रही है minus में वो इसलिए दिखाई पड़ रही है क्योंकि जब हम purchase return करते हैं यानि खरीदा हुआ माल वापस करते हैं तो वो purchase में से कम होता है और उसे कम करने के लिए उसके आगे minus का निशान लगा होता है इसी तरह जब customer ने जो हमें sales return की थी जिसके लिए हमने credit note voucher बनाया था वो outwards में minus के निशान के साथ दिखाई पड़ रही है यहां हम आपसे कुछ बाते कहना चाहेंगे पहली बात इसके पहले डे बुक और लेजर वाली वीडियोस में हमने आपको transaction से संबंधे जो shortcuts बताए थे वो सब यहां भी काम करते हैं इसलिए आप डे बुक और लेजर की वीडियोस को जरूर देखें और यहां पर भी उन shortcuts का उपयोग करें दूसरी बात राइट बटन बार में जितनी भी shortcuts कीज दी हुई हैं उन सभी का उपयोग करके उनके results को समझने का प्रयाज जरूर करें यह सभी आपको भविश में बहुत काम आएंगी तीसरी बात यहां आप F12 प्रेस करके configuration मेन्यू में जितने भी options दिखाई पड़ रहे हैं उन्हें अच्छे से समझने के लिए एक एक option को yes और no करके उनके effects जरूर देखें यदि आप tally में कुछ काम कर रहे हैं और इस बीच उस काम को बंद किये बगएर किसी stock item की report देखना चाहते हैं तो उसके लिए go to पर mouse से क्लिक करें और यहां दिखाई पड़ रहे show more पर जाकर एंटर प्रेस करें फिर type करें stock ऐसा करते ही एक list आ जाएगी जिसमें stock item मंतली समरी दिखाई पड़ेगी उस पर जाकर एंटर प्रेस करें अब जिस stock item के report देखना चाहते हूं उस पर जाकर एंटर प्रेस करें तो इस वीडियो में आपने जाना कि stock items की report किस तरह देखते हैं इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको पताएंगे कि stock groups के साथ stock items की report कैसे देखते हैं हुआ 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 है